राजधानी दोहा में रविवार को अफगानिस्तान को लेकर सन्युक्त राश्ट्रसंग यानीन यूएन की एक बैठक हुई इसमें भारत समेट 25 देश शामिल हुए साथ ही ऐसा पहली बार हुआ है जब तालिबान के नेता अफगानिस्तान पर चर्चा के दौरान मौजूद रहे हो इससे पहले वे यूएन की हर उस बैठक का बहिशकार करते रहे हैं जिनमें अफगानिस्तान पर चर्चा की गई हो अफगानिस्तान पर हुई UN की मीटिंग में भारत की तरफ से विदेश मंत्राले के अधिकारी जेपी सिंग शामिल हुए वहीं हाला कि इस वक्त विदेश मंत्री एस जयशंकर भी दोहा में थे पर वे बैठक में नहीं आए वहीं बता दे कि भारत अभी तालिबान के मामले में फूख फूख कर कदम रख रहा है जेपी सिंग ने UN की मीटिंग से पहले मार्च में काबूल गए थे वहाँ उन्होंने तालिबान के अधिकारियों से मुलाकात की थी वहीं अफगानिस्तान को मानिता देने के लिए अभी भारत अभी तैयार नहीं है हाला कि वहाँ मानुवी ये मदद पहुंचा कर अपना असर बनाई रखा है एक्सपर्ट के मुताबिक अफगानिस्तान में सुरक्षा के हालातों की वजह से भारत तालिबान को इग्नौर नहीं कर सकता है